soya chunks की सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और ये साथ ही साथ हेल्दी भी होता है। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ soya chunks के कोफ्ते की रेसिपी। सिंपल रेसिपी है, बनाना बहुत आसान है और एक बार आप इस कोफ्ते की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये डिश आपको बहुत पसंद आएगी।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
soya chunks के कोफ्ता करी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे भिगोया हुआ soya chunks लिया है। इसे मैंने गुनगुने पानी में भिगो के पाँच मिनट के लिए रख दिया था। उसके बाद निचोड़ के इसका पानी निकाल दिया है। पानी इसमें बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे ना कि सबसे पहले ग्राइंडिंग जार लेंगे और उसमें डाल देंगे यहाँ पे धनिया पत्ता, अदरक और हरी मिर्च। तो एक चौथाई कप मैंने धनिया पत्ता लिया है। इसके साथ मैंने चार इंच अदरक लिया है और चार से पाँच हरी मिर्च ले ले। अदरक का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करेंगे। इसके बाद ये जो soya chunks हमने भिगो के रखा था वो इसमें डाल देंगे। अब हम जार का ढक्कन बंद करके इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो एकदम फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है। तो मिक्सर को चलाएं और बंद करें और स्पून से एक दो बार मिक्स करें, तब ये जो सोया है वो ऐसा ग्राइंड हो जाएगा। ये देखिए, थोड़े से बड़े टुकड़े भी चलेंगे, उससे कोफ्ते जो है वो ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो बस इसे ऐसे ही पीस ले। अब हम क्या करेंगे कि इस मिक्सचर को एक मिक्सिंग बोल में डाल देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें थोड़े बड़े टुकड़े भी है, तो आप टेंशन नहीं लें। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच Garam masala powder डाल देंगे, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसके साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज और लास्ट में हम इसमें बेसन डाल देंगे। तो बेसन यहाँ पे एक से दो चम्मच डालें। बेसन बस बाइंडिंग के लिए हेल्प करेगा। वैसे soya chunks जो है वो तेल में खुलते नहीं है, तो बेसन आप चाहिए तो कम इस्तेमाल करें, या फिर अगर आपको लग रहा है कि मिक्सचर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो रहा है तो आप बेसन का इस्तेमाल ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को ऐसे मिक्स करके और उसके बाद ऐसे राउंड शेप के कोफ्ते बना लें। ये देखिए, ऐसे जैसे लड्डू बनाते हैं ना वैसे ही हल्का सा प्रेस करके आप ऐसे कोफ्ते बना लें। तो इसी तरीके से हम सारे कोफ्ते बना लेंगे। तो यहाँ पे हमारे सारे कोफ्ते रेडी हैं। अब हम इन्हें तल लेंगे। तो इन्हें तलने के लिए मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई में पहले से तेल गर्म होने के लिए रखा था। पहले एक कोफ्ता डाल के देख ले, अगर ये नहीं खुल रहा है मतलब हमारा जो मिक्सचर है वो एकदम सही बना है। soya chunks को गर्म पानी से निकालने के बाद अगर आपने उसे अच्छे से स्क्वीज़ नहीं किया तो कोफ्ते जो हैं वो ऐसे तेल में खुलने लगेंगे। इसीलिए पहले एक कोफ्ता डाल के देख ले और उसके बाद ही बाकी के कोफ्ते ऐसे डालें। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और उसके बाद मीडियम फ्लेम पे ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई कर लेंगे। आप इन्हें धीरे धीरे ऐसे फ्लिप करें ताकि हर तरफ से ये सेम कलर में फ्राई हो। तो यहाँ पे इन्हें पलट दें। ध्यान रहे कोफ्ते को आपको धीमी आंच पे नहीं फ्राई करना है, मीडियम या फिर हाई फ्लेम पर ही फ्राई करें। तो ये हमारा कोफ्ता जो है वो फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। आप चाहिए तो इन्हें पेपर किचन टॉवल पे निकालें ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। तो ये हमारे कोफ्ते जो है वो रेडी है। इन्हें हम अलग रख देंगे और अब हम बनाएंगे ग्रेवी। तो ग्रेवी बनाने के लिए हम एक पैन में चार बड़े चम्मच तेल गरम करेंगे। जैसे ही तेल गरम हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे दो तेज़पत्ता, दो सूखे लाल मिर्च डाल देंगे, दो इंच दालचीनी डाल देंगे, दो हरी इलायची या फिर एक बड़ी इलायची डाल दें, आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और इन सबको भून लेंगे। जैसे ही ये पक जाएंगे हम इसमें दो मीडियम साइज का प्याज कटा हुआ डाल देंगे। प्याज को ऐसे मिक्स करें और इसके बाद तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने दें। तो जब तक प्याज जो है वो हल्का सा ब्राउन नहीं हो जाएगा तब तक हमें इसे पका लेना है। तो यहाँ पे छोड़ दें इसे। जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दें और इसे भी प्याज के साथ हम भून लेंगे। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। तो मसालों में हम क्या करेंगे कि आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें। फिर हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच Garam masala powder और इसके बाद हम इन सबको मिला के धीमी आंच पे थोड़ा सा भून लेंगे प्याज के साथ। ध्यान रहे गैस का फ्लेम लो होना चाहिए, नहीं तो मसाले जो है वो जल जाएंगे। तो यहाँ पे मसाले को हमने पका लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने पेस्ट कर लिया है, मतलब प्योरी इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, नॉर्मल टमाटर को मिक्सर में पीस लिया है। आप इसकी जगह टमाटर को बारीक काट के भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर ग्रेटर से ग्रेट करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मिला दें इसे। अब हम इन मसालों को ढक के धीमी आंच पे छः से सात मिनट पकाएंगे या फिर तब तक पकाएं जब तक कि मसालों के किनारे से तेल नहीं दिखने लगे। तो यहाँ पे बीच में आप इसे एक बार ऐसे मिला दें ताकि मसाले जो है वो जले नहीं। अगर आपको लग रहा है कि मसाला जो है वो चिपक रहा है तो थोड़ा सा पानी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो हम इसे ढक देंगे और टोटल छः से सात मिनट धीमी आंच पे पकने देंगे। सात मिनट यहाँ पे हो चुके हैं और यहाँ पे प्याज टमाटर को हमने अच्छे से भून लिया है। प्याज टमाटर जितने अच्छे से भुनेंगे सब्जी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पे मैं दो कप पानी डाल देती हूँ। पानी डालने के बाद हम इसमें नमक डाल देंगे। ध्यान रहे हमने कोफ्ते में भी नमक डाला है तो नमक यहाँ पे थोड़ा कम इस्तेमाल करें। मिला दें इसे। मैं यहाँ पे कोफ्ते की जो ग्रेवी है बहुत ज़्यादा पतली नहीं बना रही हूँ। अगर आपको राइस के साथ खाना है तो आप पानी का इस्तेमाल तीन कप करें। अब हम इसे ढक देंगे और इसमें उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। जैसे ही करी में उबाल आ जाएगी, ये देखिए, तो बस यहाँ पे हमें क्या करना है कि जो हमने कोफ्ते तल के रखे हैं वो डाल देना है। तो यहाँ पे ग्रेवी की थिकनेस एकदम परफेक्ट है। ध्यान रहे कोफ्ता जो है ना वो हमें गैस बंद करने के पहले डालना है। अगर आप कोफ्ते को बहुत ज़्यादा पहले डाल देंगे या फिर करी में उबाल देंगे तो ये तुरंत टूटने लगेंगे। तो यहाँ पे बस इसे ऐसे डाल के और इसके ऊपर ग्रेवी डाल दें ताकि अंदर से सॉफ्ट हो जाए। और उसके बाद हम क्या करेंगे, लास्ट में धनिया पत्ता डाल के गैस को बंद कर देंगे। और इसके बाद इस सब्जी को पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें ताकि कोफ्ता जो है वो करी को एब्जॉर्ब करके सॉफ्ट हो जाए। कभी भी कोई भी कोफ्ता करी बनाए तो ये टिप जो है वो आप ध्यान रखें। तो यहाँ पे गैस बंद किया मैंने, पैन को कवर कर दें और पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें। पाँच मिनट बाद हम पैन का ढक्कन हटाएंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तो ये हमारी मज़ेदार कोफ्ता करी जो है वो बन के तैयार है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दिखने में कितना बढ़िया दिख रहा है।
और लास्ट में हम इसके ऊपर क्या करेंगे कि बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। तो अगर आपको इस कोफ्ते की जो ग्रेवी है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ चाहिए तो आप प्याज को भी इसमें टमाटर के साथ ब्लेंड करके और उसके बाद ही डालें। तो ये हमारी मज़ेदार कोफ्ता करी जो है वो बन के तैयार हो गई है। आप इस सोया कोफ्ता करी की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।